कांग्रेस पार्टी ने देश की आज़ादी के लिए सबसे ज़्यादा संघर्ष किया। कालका कांग्रेस भवन में एक स्थापना दिवस मनाया गया। कांग्रेस पार्टी के एक स्थापना दिवस के मौके पर मंगलवार को कांग्रेस भवन कालका में कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ विधायक प्रदीप चौधरी की अध्यक्षता में एक मीटिंग का आयोजन किया गया, जिसमें पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने संगठन की मजबूती को लेकर अपने अपने सुझाव दिए। इस दौरान पूर्व चेयरमैन विजय बंसल, नगर निगम पूर्व senior deputy mayor Sangat Singh Nanda, Ajay Singla, Harbhajan Singh, Naib Chaudhary, Rekha Sharma, Surendra Chauhan ने संगठन को लेकर सुझाव दिए और अपने अपने विचार रखे। इस मौके पर मीटिंग में उजाला बख्शी, नवदीप शर्मा नब्बी, मुकेश सोढी, कृष्णा देवी, गुरबाग सिंह धमाला, मास्टर किशन, सतीश भट्ट, घनश्याम टगरा, रामकरण चौधरी, विजेंद्र कामी, सुच्चाराम हंसराज, श्याम भूरी बेगम, सुनील सोनकर, चंद्रमोहन रघुवंश मल्होत्रा, रूपचंद सहित अन्य कांग्रेसी नेताओं ने कांग्रेस स्थापना दिवस के मौके पर भाग लिया। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि कांग्रेस ने देश की आज़ादी के लिए सबसे ज़्यादा संघर्ष किया है और देश को अंग्रेज़ों के शासन से मुक्त कराया है। वहीं दूसरी ओर आज़ादी के बाद देश को एकता के सूत्र में पिरोने, आत्मनिर्भर बनाने, गरीबों, किसानों, दलितों, पिछड़ों, अल्पसंख्यक महिलाओं तथा समाज के सभी कमज़ोर वर्गों के लिए विकास का ताना बाना तैयार करें करने और उसमें उनकी भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए अथक प्रयास भी किया है।